जी आज का जो हमारा टॉपिक है वो है वाइटनिंग फेशिल आट होम ठीक है कि घर में बैट के आप अपना फेशिल कैसे कर सकते हैं बिल्कुल आप घर में बैट के फेशिल कर सकते हैं खुद करें अपने साफ सुतरे हाथों से करें अपनी चीजों से करें आपको कहीं जाने की जरूरत नहीं है क्या आज जाना बहुत मुश्किल है और अगर जाते हैं तो वनरिबिलिटी जो है वो कोविट की बहुत ज्यादा होती है तो यह बहुत बेतर है कि आप घर के अंदर अपनी सक्ताओं सीचिन का ख्याल रखिए, घर के अदर जो है वो फेश्यल करें सबसे पहले मैं आपको बताती हूं कि फेश्यल क्या होता भाई? ड़ो है इसके थरी मेंग परपस हैं ट्री इसके एड़ habits थैया हैं। सबसे पहले तो सबसेड पेहला तो यह है कि बिदीप क्लिंजिंग अर्फिक स्किन की गयराई में जाके अनुमर्फिक कलता है विज ज़िए उमधर उपिक सिके ओवर भिया कि ऑमिय हमें चीज़ एवनुझे गयों कीज़ते दूटी है यादि करते ही इस के नरिशमेंट में वी बिल्bu करता ा अब आ जाता है कि वेशियल क के सकते हैं वेशियल और को बिलिशम नहीं हो लेकिन लेकिन मैं फर से कह रही हूं मैं बहले भी कहती है जा नहीं कि किसी किसी स्टेप में बलीच नहीं आती। फेश्यल के किसी स्टेप में बीच नहीं आती। और पूरी दुनिया में कहीं पर बलीच इस्तमाल नहीं की जाती है। के ऊपर, but for somehow हमारे हाँ उसको बेदर्दी से इस्तमाल किया जाता है और किसी भी तरह का फेशल हो, कोई स्किन पॉलिशिंग कह रहा हो, उसके अंदर ब्लीच दनी ही होती है और ब्लीच जो है, वो हामफुल होती है और वो इस इंस्टेंटली तो आपको लगता है कि आपकी स्किन शायद आपको पहले से अच्छी लग रही है लेकिन वो स्किन को बहुत खराफ करती है, बहुत नुकसान पहुंचाती है तो दो चीजें जिनको आपने एवोइट करता है, वो मैं सबसे पहले बता रही हूँ पहली चीज है कि ब्लीच, ये किसी स्टेप में, ये फेशल की किसी स्टेप में ब्लीच इंवाल्व नहीं होती और जो दूसरी चीज है, वो है स्टीम, अपनी स्किन को डायरेक्ट स्टीम देना, ये वाले दो स्टेप एक तो ब्लीच और एक स्टीम, ये पूरी दुनिया में उपसलीट हो चुके हैं, यानि कि पूरी दुनिया से खतम हो चुके हैं, इनको तो आपने करना ही नहीं है औ सबसे पहला स्टेप क्या है, सबसे पहला स्टेप होता है कि आप अपनी स्किन को अनलाइज करें, अनलाइज आपने कैसे करना होता है, कि आपकी क्या स्किन टाइप है और आपकी स्किन को क्या रिक्वाइड है, ठीक है, कुछ स्किन्स जो हैं, वो बहुत जादा ओली होती ह कुछ ऐसी होती है जिन पर एक्टिव एक्नी चल रही होती है कुछ ऐसी स्किन होती है कि वह मिचूर होती है कुछ ऐसी होती है जो कि मिचूर और ड्राय होती है और कुछ ड्राय होती है मिचूर ना भी हो तो वह ड्राय स्किन होती है ठीक है हम हर तरह की स्किन टाइप के ओपर facial कर सकते हैं एक skin type जिसके उपर आपने घर में खुद भी facial ट्राइनी करना और salon तो जाना ही नहीं है अगर आप चाहें तो आप clinic पे जा के facial करवा सकते हैं वो skin type है active acne वाली जिस skin के उपर active acne हो वो खुद घर में facial ना करें तो ज्यादा बेतर है उनके लिए बहुत अच्छा है बहुत बेतर है कि वो clinic में किसी भी clinic में जो skin clinic है उस पे जाए और वहां से facial करा ले खुद से वो लोग facial ना करें वाकि सब skin types वाले जो है वो घर के घर में बैटे बैटे facial कर सकते हैं ठीक है जो तो फेशिल का सबसे पहला step होता है वो क्या होता है सबसे पहला step है cleansing सबसे पहले आपने करनी है cleansing cleansing जो है वो आपके face से makeup आपके face से आपका sun lock आपका moisturizer कोई भी ऐसी चीज जो कि आपने face पे apply की वी हो नॉर्म रूटीम की चीज़े हो सकती है जैसे moisturizer होता है या कोई serum लगाया होता है या कोई sun block लगाया होता है अगर makeup नहीं है तो जो भी चीज आपकी skin पर लगी वी है वो आपके pores के अंदर जाके cleansing purifying gel दिखारी हूं और तरीका क्या होता है cleansing करने का वो भी मैं आपको बताती हूं देखे यह all skin types है mature skin पे बी young skin पे बी orly skin भी sensitive skin कोई भी skin वाला इसको यूज कर सकता है यह मैं आपको पहले भी दिखाती रही हूं मैं तफा फिर दिखारी हूं यह जो है यह भी चाहिए जिनकी बहुत ज्यादा ओली स्किन है जिनकी स्किन पे वाइट्स ब्लाक हेट्स बनते हैं या उनकी स्किन के उपर दाने भी बन जाते है ठीक है यह cleansing उनके लिए अच्छा cleansing की कैसा स्टेप है जो के active acne वालों को भी जरूर करना चाहिए बलके उनको इसलिए करना चाहिए कि जब उनके pores cleanse रहेंगे तो आप देखिए का कि नहीं होते आपको pimples कम बनेंगे ठीक है यह देखें यह मैं आपको दिखा रही हूं cleansing gel अप यह जो cleansing है इसको आपने करना कैसे होता है इसके लिए बहुत ज़रूरी है कि आप अपने हाथों को गीला कर ले प्रॉपरली और उसके बाद वो गीले हाथ जो है वो अपनी cleansing जो होती है वो आप अपने eyes के around नहीं करते उसी तरह से face wash भी eyes के around नहीं लगाते eyes के ऊपर अगर makeup लगावा हो तो वो eye makeup removers मिलते हैं उन से remove करना चाहिए ठीक है आचा जी तो यह होगी cleansing यह हो गया इसका first step अब आज आते हैं हम second step पे second step है face wash फिर आपने अपने face को wash करना है face washes में आपको धेरो धेरो डिफरेंट तरह के दिखाती रहती हूं तो face wash आपका second step होगा जैसे मैंने आपको बताया था पहले की तरीका कैसे यूज करना है उसी तरह से आपने क्या करना है अपने हाथ भी गीले करना है उसके बाद आपने face को properly गीला करना है फिर अपना face wash जो है आप यहां पे लेंगे फिर उसको ऐसे दिस्टिब्यूट करेंगे और फिर face के ऊपर ऐसे लगा के और उसके बाद उसको आप खुले पानी से रिंस कर लेंगे साफ कर लेंगे उसे ठीक है पिर आप जाते हैं जी थर्ड स्टेप थर्ड स्टेप क्या है इक्सफोलियेशन अच्छा इक्सफोलियेशन जो होती है व बहुत इंपॉर्टन स्टेप होता है एक्सफोलियेशन जो होती है वो आपकी स्किन से डेड लेयर को उतारती है मैं आपको दो तीन तरह की एक्सफोलियेशन दिखाने लगी हूँ और यह सारी की सारी एक्सफोलियेशन जो है यह डिफरेंट स्किन टाइप के हिसाब से है तो अपनी skin type के हिसाब से ही आपको पाई करनी होती है, ठीक है, ये देखे, ये मैं आपको दिखा रही हूँ, enzymatic peel, इससे जो है वो आप exfoliate करते हैं, ठीक है, ये उन लोगों के लिए जिनकी skin के ऊपर जो है, वो active acne है, whiteheads है, blackheads है, इसके बहुत ज्यादा oily रहती है, ठीक है, य इसमें देखे, ये exfoliation gel, exfoliating gel जो है, ये उन लोगों के लिए है, जो basically जिनकी face के ऊपर निशान पड़े हैं, pigmentation है, uneven tone है, या color जो है, वो dull हुआ हुआ है, या फिर जो है, वो suntan हुआ हुआ है, ठीक है, तो ये उन लोगों के लिए बहुत ही बेहतरीन है, ठीक है, ठीक है, आपको एक और दिखा रही हूँ, ये कोई किसी भी skin type वाले जो है, वो use कर सकते हैं, ठीक है, ये भी exfoliation है, exfoliation कितनी देर करनी चाहिए, ये भी मैं आपको सारे के सारे steps जो है, वो दुबारा repeat करती जाओंगी, exfoliation जो है, obviously आप eyes के around नहीं करते, आप full face पे और neck पे exfoliate कर सकते ह ठीक है, अच्छा, अपने आपको एक और पीलिंग जल दिखा रही हूँ, ये पीलिंग जल और ये पील, ठीक है, ये जो है, ये डीप पीलिंग करती है, और ये जो है, ये बेसिकली surface के ऊपर करती है, this is called as enzymatic peel, जो के exfoliation कराती है आपकी skin की, ये जो है, ये डीप पील करती ह है, इसको आप फेशिल में रखना चाहते है, आट करना चाहते है, तो आप पूरे महीने में सिर्फ एक दफा करेंगे, बार बार नहीं कर सकते हैं, इसको भी आप बार कर सकते हैं, और ये जो मैंने आपको बाकी तीनों दिखाई हैं, इनको भी आप बार यूज कर सकते हैं, अच्छा जी अब होगी हमारी exfoliation, अब जब हमने exfoliation कर ली तो उसके बाद हमने क्या करना है, exfoliation के बाद आप अपने face को साफ कर देंगे, सबसे पहले हमने की cleansing, cleansing जो है वो आपने 10-12 seconds करनी होती है, यह मिन्टों के लिए नहीं की जाती है, ठीक है, minutes के लिए नहीं होती है, seconds के होती है, तो 10-12 seconds जो है, वो more than enough होते है, for full face and neck, ठीक है, उसके बाद आजाता है face wash, face wash तो आपको बता ही है, कितनी दिर लगती है, क्या मतलब क्या 3-4 second लग जाएंगे उसमें, उसके बाद पिर आजाता है, क्या कहते है, exfoliation, exfoliation जो आपने करनी होती है, वो भी आपने 10-12 seconds त जो स्किन है, उसके उपर नहीं करनी होती है, ठीक है, उसके बाद आजाता है, next step, अब आपने इसको wash कर दिया, next step है, facial massage, facial massage जो है, वो बहुत ही जरूरी step होता है, और बहुत important step होता है, क्यों, because facial massage के थूरू हम अपने muscles को एक तम से tone up कर लेते हैं, ठीक है, अब जैसे मैं आपको ये वाली क्रीम दिखा रही हूं, for the massage, ठीक है, आप भी कोई भी massage cream भी ले सकते हैं, मेरे हमारे पास तो जैसे बहुत सारी है, तो हम different different दिखा देते हैं, जैसे मैं आपको ये वाली दिखा रही हूं, जिनकी स्किन जो है, वो मिचूर हो, या जिनकी स्किन जो हो आपने मसाज के लिए, ठीक है, तो ये वाला स्टैप हो गया, मसाज कैसे करते हैं, और कितनी देर के लिए करना है, टू मिनिट से जादा आपको मसाज करने की ज़रूरत नहीं है, ये जो बिल्कुल आपकी छोटी फिंगर होती है, उसे आपने अपने आइस के अराउंड मस आपने इस टारेक्शन में मसाज करनी है, इधर से इस टारेक्शन में करनी है, और ये नेक के लिए आपने इधर करनी है, और ये भी आपने आउटवर्ड एंड अपवर्ड ही करनी है, ठीक है, तो इस तरह से आपकी मसाज की डारेक्शन होगी, पर टू मिनिट से जादा मस कि आपको ज़रूरत नहीं है ठीक है यह हो गया अब इसके बाद क्या स्टैप आता है मसाज जब आप ने कर ली तो उसके बाद आपने हलका सा पानी लगा के इसको हटा दिया जो एक्सेस है जो अगर आपके ऊपर एक्सेस बच गया है मॉइस्चिराइजर का मसाज क्रीम का त इसको देखें यह जो है यह डायरेक्ट एप्लाइ करने वाला मास्क है और इसको आपने 20-30 मिनिट्स लगा कर रपना है और उसके बाद आपने इसको वाश करके उतारना है ठीक है इसके इलावा जो है वो पील-off मास्क भी होते हैं जैसे मैं यह दिखारी हूँ यह पील-off म मास्क है यह उन लोगों के लिए शीट मास्क है जिनकी स्केन थोड़ी ड्राय है यह थोड़ी मिचोर है और या फिर उसके उपर पिग्मेंटेशन है और वो ब्राइटनिंग चाते है ठीक है यह जो है यह उनके लिए है जिनकी स्केन पर वाइट है ब्लाक है होते है और कि आपकी स्किन डी टॉक्सिफाय हो जाए आपके पोर्स जो है उनके अंदर तक इसकी मेडिसन चली जाए तो ये एक्टिव एक्नि वालों के लिए बहुत अच्छ है ठीक है और ये जो है ये स्किन लाइटनिंग मास्क है कोई भी किसी भी स्किन टाइक वाले इसको यूज कर कि उतार लेता है उसी तरह से जो पील ओफ मास्क ऩर लेते हैं और उसके बाद वॉश करने की ज़रूरत ने पड़ती है और जो शीट मास्क स होते हैं इंको तो वॉश ही नहीं करतें इंको जब आप उतारेंगे हटाएंगे तो एक्सस आपकी स्किन पर लगा वा होगा उस स मास के बाद बारी आती है जी टोनर की यहां पर मैं सरफ एक ही टोनर दिखा रही हूं बहुत सारे टोनर से मैं बहुत दफा दिखा चुकी नहीं हूं पर मास के बाद जो next essential step है that is a toner तो आपने टोनर को definitely यूज करना है जब आप टोनर को यूज कर लेंगे तो टोनर को यूज करने के बाद जो next step है that is serum फिर उसके बाद आपने serum लगाना है किसी भी तरह का serum लगाया जा सकता है और skin type के हिसाब से ही आपके पास होना चाहिए vitamin C का serum लगाया जा सकता है उसके इलावा blemishes औ लगा सकते हैं जो अपनी skin को brighten up करना चाहते हैं वो vitamin C लगा सकते हैं या alpha albutyn लगा सकते हैं जिंकी skin बहुत ज्यादा dry है उपर से fine lines है या wrinkles है वो hyaluronic acid का लगा सकते हैं तो different तरह के serums available होते हैं तो आप वो serum लगा सकते हैं ठीक है और serum लगाने के बाद क्या करना है या उस जैसे यहां पर मैं आपको यह दिखा रही हूँ यह pore refining moisturizer है चिंकी skin के ऊपर open pores होते हैं वो यह वला moisturizer लगा सकते हैं आप कोई भी अपनी skin type के साब से moisturizer लगा सकते हैं और moisturizer लगाने के बाद एक और step क्या होगा कि जिस वकत आपने moisturizer कर लिया तो अगर daytime है तो उसके बाद आप facial steps which you can do in your household and facial steps which you can do in your phone and facial where the skin is healthy, Feykening not to whom any skin whitening भी होती है और उसके इलावा dead skin उतरती है तो जो चीजें आप अपनी रुटीन में लगा रहे होते हैं उन सब की absorption अच्छी होती है और उससे skin जो है वो बहुत healthy और बहुत brighten up और बहुत अच्छी रहती है ठीक है जीट एक दफा फिर से मैं steps जो है मसाज और उसके बाद जो 5th step है वो आजाता है मास्क और 6th step जो है वो आजाता है toner और toner के बाद जो 7th step होता है that is your serum और serum के बाद आजाएगा moisturizer तो ये हो गए जी हमारे essential 8 steps जिनको करके आप घर में बेहतरीम facial कर सकते हैं और कोई आपको ये नहीं होगा कि ये multiple use की चीजे हैं या किसी के हाथ लग रहे हैं आप खुद कर रहे होंगे और मैं आपको बताओं जो tailor made होगा मतलब आपकी जरूरत की चीजें और suitable चीजें आपको दी गई होंगी और उसके थूँ आप कर रहे होंगे definitely उसका result awesome होता है बहुत अच्छा result आता है